मीडिया का भारत का जो मीडिया का 99.99999% मीडिया केवल मोधी सरकार की तारीफ करता है लाखो करोड रुपे लगाकर जूट और नफरत फैलाने का काम करता है इसमें मिस्टर अंबानी के भी चैनल है इसमें सब के चैनल है गोदी मीडिया का एंपायर आप देखिए कितना बड़ा है तब भी मिस्टर अदानी को लगता है कि किसी में तारीफ करने की हिम्मत नहीं है सुबा से लेकर शाम तक केबल तारीफ ही हो रही है जनता की आवाज उन चैनलों पर जगा नहीं दी जाती है और आप कहरें करेज होना चाहिए अदानी सहाब मीडिया फ्रीडम की का लेक्चर देना है तो मुझे लगा ये बकवास बात है पूरी तरह से बकवास बात है मीडिया का भारत का जो मीडिया का 99.99999% मीडिया केबल मोधी सरकार की तारीफ करता है लाखो करोर रुपे लगा कर जूट और नफरत फैलाने का काम करता है इसमें मिस्टर अंबानी के भी चैनल है इसमें सब के चैनल है गोधी मीडिया का एमपायर आप देखिए कितना बड़ा है तब भी मिस्टर अदानी को लगता है कि किसी में तारीफ करने की हिम्मत नहीं है सुबह से लेकर शाम तक केवल तारीफ ही हो रही है जनता की आवाज उन चैनलों पर जगह नहीं दी जाती है और आप कहरें करेज होना चाहिए अदानी साहब मीडिया फ्रीडम की का लेप्चर दे रहे है तो मुझे लगा ये बकवास बात है पूरी तरह से बकवास बात है मीडिया का भारत का जो मीडिया का 99.99999% मीडिया केवल मोधी सरकार की तारीफ करता है लाखो करोर रुपे लगा कर जूट और नफरत फैलाने का काम करता है इसमें मिस्टर अंबानी के भी चैनल है इसमें सब के चैनल है गोधी मीडिया का एमपायर आप देखिए कितना बड़ा है तब भी मिस्टर अदानी को लगता है कि किसी में तारीफ करने की हिम्मत नहीं है सुबह से लेकर शाम तक केवल तारीफ ही हो रही है जनता की आवाज उन चैनलों पर जगा नहीं दी जाती है और आप कहरें करेज होना चाहिए अदानी साहब मीडिया फ्रीडम की का लेक्चर दे रहे है तो मुझे लगा ये बकवास बात है पूरी तरह से बकवास बात है मीडिया का भारत का जो मीडिया का 99.99999% मीडिया केवल मोधी सरकार की तारीफ करता है लाखो करोड रुपे लगा कर जूट और नफरत फैलाने का काम करता है इसमें मिस्टर रंबानी के भी चैनल है इसमें सब के चैनल है गोदी मीडिया का एमपायर आप देखिए कितना बड़ा है तब भी मिस्टर अदानी को लगता है कि किसी में तारीफ करने की हिम्मत नहीं है सुबह से लेकर शाम तक केवल तारीफ ही हो रही है जनता की आवाज उन चैनलों पर जगह नहीं दी जाती है